हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपके पास कई सारे Instagram account हैं और उनमें से किसी भी अकाउंट को permanently डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में बताए गए प्रोसेस को फॉलो करके ईजिली आप अपने Instagram account को डिलीट कर पाएंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहें ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो और इजीली आप अपने Instagram account को डिलीट कर पाएँ। तो गाइस, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। तो गाइस, अपना Instagram account permanently डिलीट करने के लिए सिंपली आपको Instagram एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सिंपली आपको नीचे दिखाई दे रहे अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है। जैसे अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करेंगे उसके बाद सिंपली आपको ऊपर दिखाई दे रहे राइट साइड में तीन लाइनें दिखाएंगे। सिंपली आपको तीन लाइन पर क्लिक करना है। इससे आप तीन लाइन पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सामने बहुत सारे इंटर जो है ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स का। सिंपली आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे आपको सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग में एक ऑप्शन मिल जाता है अकाउंट का। तो सिंपली आपको अकाउंट के नीचे मिलेगा हेल्प का। तो सिंपली आपको हेल्प पर क्लिक कर लेना है। जिससे गाइस हेल्प पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपके सामने हेल्प के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आप किस प्रकार से हेल्प लेना चाहते हैं तो सिंपली आपको हेल्प सेंटर पर क्लिक कर देना है। जैसे आप हेल्प सेंटर पर क्लिक कर लेंगे तो उसके बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ से आपको बड़े ही ध्यान से देखना है ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो। उसके बाद जैसे इस प्रकार से इंटरफेस आएगा तो सिंपली आपको अब राइट साइड में ऊपर दिखाई दे रहे तीन लाइन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मैनेज योर अकाउंट का। तो सिंपली आपको मैनेज योर अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे आप मैनेज योर अकाउंट पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो है बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, बट आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट योर अकाउंट। चूँकि हमें Instagram account को डिलीट करना है तो सिंपली आपको डिलीट योर अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट योर अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने डिलीट योर अकाउंट के तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। Temporary deactivate your Instagram account, delete your Instagram account, access your data on Instagram. तो सिंपली आपको पहले ऑप्शन पर temporary deactivate your Instagram account पर क्लिक करना है। आपको डिलीट करना है बट आपको ऑप्शन यही चूज करना पड़ेगा। तो सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा। तो सिंपली आपको इसके नीचे स्क्रॉल कर लेना है। जैसे हम नीचे स्क्रॉल कर लेंगे तो यहाँ नोट में आपको ऑप्शन मिलेगा follow this if you like to delete your Instagram account. तो सिंपली आपको नीले में मिलेगा डिलीट योर Instagram account. तो सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट योर Instagram account पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद सबसे ऊंचे आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पर एंड्रॉयड हेल्प लिखा मिलेगा। सिंपली आपको एंड्रॉयड हेल्प पर क्लिक कर लेना है। जैसे एंड्रॉयड हेल्प पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि Android help, computer help, iPhone help, mobile browser help. तो सिंपली आपको मोबाइल ब्राउज़र हेल्प पर क्लिक कर लेना है। जैसे मोबाइल ब्राउज़र हेल्प पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा to request the permanent deletion of your account. तो उसके नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा डिलीट योर अकाउंट। तो सिंपली आपको डिलीट योर अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे आप डिलीट योर अकाउंट पर क्लिक करेंगे उसके बाद सिंपली आपको यहाँ से अपना रीजन सेलेक्ट कर लेना है। जैसा कि यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा why do you want delete, उसके नीचे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना रीजन सेलेक्ट कर लेना है जिस भी रीजन से आप डिलीट करना चाहते हैं। रीजन सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है री इंटर योर पासवर्ड। गाइस यहाँ पर अपने Instagram account को डिलीट करने के लिए आपको अपने Instagram account का पासवर्ड जो है डालना पड़ेगा। गाइस अगर आप अपने Instagram account का पासवर्ड भूल चुके हैं तो गाइस उस पर हमने एक जो डेडिकेटेड वीडियो बनाया उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप इजीली अपने Instagram account को जो है पासवर्ड को इजीली पता कर पाएंगे। तो गाइस सिंपली आपको अपना यहाँ पर पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट मिल जाएगी कि आपका Instagram account कब डेट होगा। गाइस आपके Instagram account को डिलीट करने के लिए एक महीने का टाइम चाहिए, उसके बाद आपका Instagram account delete हो जाएगा। अगर आप Instagram account को एक महीने के पहले आप इसे लॉगिन कर लेते हैं तो डिलीट नहीं होगा, वरना एक महीने बाद आपका Instagram account delete हो जाएगा। तो पासवर्ड डालने के बाद सिंपली आपको डिलीट मिल जाएगा। उसके बाद आपका यूज़र नेम मिल जाएगा, सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद दोबारा आपसे पूछा जाएगा कि आप श्योर हैं डिलीट करने के लिए, तो सिंपली आपको ओके पर क्लिक कर देना है।